हेलो दोस्तों, आप कैसे हैं? और मैं विजय कुशवाहा और आप देख रहे हैं bajrang beej bhandar यूट्यूब चैनल। और आज हम बात करेंगे चुकंदर की खेती के बारे में। और आज हम चुकंदर की खेती की ए टू जेड संपूर्ण जानकारी के बारे में बात करेंगे कि इसके बुआई का उचित समय क्या है, इसकी फसल अवधि कितनी होती है, इसको जब भी हम बोते हैं तो इसके लिए हमको खेत की तैयारी कैसे करनी चाहिए, इसके बीज की मात्रा कितनी लगती है, इसकी कौन-कौन सी उन्नत किस्में हैं, इसके बीज को उपचारित कैसे करना चाहिए, चुकंदर की बुआई के समय कौन-कौन से खादों का प्रयोग करना चाहिए जिससे कि अधिक से अधिक उत्पादन देखने को मिले, इसमें कौन-कौन से रोग लगते हैं, कौन-कौन से कीट लगते हैं, उनका नियंत्रण कैसे करना चाहिए, इसमें कौन-कौन से खरपतवार उगते हैं, उनका नियंत्रण कैसे करना चाहिए, इसका कितना उत्पादन हो जाता है, सभी बातों पर चर्चा करेंगे। तो जो भी लोग हमारे चैनल पर पहली बार आए हुए हैं या जिन्होंने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन घंटे को भी दबा दें, जिससे कि नए नए वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिलता रहे। तो बने रहिए वीडियो के एंड तक। तो चलिए शुरू करते हैं। जैसा कि आज हम बात करेंगे चुकंदर की खेती के बारे में और आज हम चुकंदर की खेती की ए टू जेड संपूर्ण जानकारी के बारे में बात करेंगे। सबसे पहले हम बात करते हैं कि इसके बुआई का उचित समय क्या है। तो किसान भाई, हमारे भारत देश में चुकंदर की खेती तीनों सीजनों में की जाती है। खरीफ सीजन में भी की जाती है, रबी सीजन में भी की जाती है और जायद सीजन में भी की जाती है। यदि हम इसकी खरीफ सीजन में बुआई करते हैं तो 1 जून से लेकर 31 अगस्त तक कभी भी बुआई कर सकते हैं। यदि हम इसकी रबी सीजन में बुआई करते हैं तो 1 सितंबर से लेकर 30 नवंबर तक कभी भी बुआई कर सकते हैं। यदि हम इसकी जायद सीजन में बुआई करते हैं तो 1 फरवरी से लेकर 30 मई तक कभी भी बुआई कर सकते हैं। अलग-अलग स्थानों पर अलग-अलग समय पर इसकी खेती की जाती है। बात करें इसकी फसल अवधि की, तो इसकी जो फसल अवधि है वो वैरायटियों पर काफी निर्भर करती है। एक औसतन 60 से 70 दिन की इसकी फसल अवधि होती है। बात करें कि इसकी खेती के लिए कितने तापमान की आवश्यकता पड़ती है, तो चुकंदर की खेती है हमारे भारत देश में तीनों सीजनों में की जाती है और अलग-अलग समय पर अलग-अलग तापमान की आवश्यकता पड़ती है। एक एवरेज इसकी खेती 10 डिग्री सेंटीग्रेड से लेकर 30 डिग्री सेंटीग्रेड के बीच में सफलतापूर्वक इसकी खेती हो जाती है और इसके लिए नम, ठंडी और आर्द्र जलवायु होनी चाहिए। बात करें चुकंदर की खेती के लिए अनुकूल कौन-कौन सी मिट्टियां हैं, तो चुकंदर की खेती आप दोमट मिट्टी, बलुई दोमट मिट्टी, हल्की चिकनी मिट्टी, हल्की रेतीली मिट्टी, काली मिट्टी, इन सभी प्रकार की मिट्टियों में आप इसकी सफलतापूर्वक खेती कर सकते हैं। और मिट्टी ऐसी हो जिसमें जल निकास की अच्छी व्यवस्था हो, ऐसी मिट्टी हो जिसमें कार्बनिक पदार्थ या जीवंत पदार्थ की मात्रा अधिकतम हो, ऐसी मिट्टी हो जिसका पीएच मान साढ़े पाँच से सात के बीच में हो, ऐसी मिट्टियों में आप इसकी सफलतापूर्वक खेती कर सकते हैं। बात करें कि चुकंदर की जब भी हम बुआई करते हैं उससे पहले हमको खेत की तैयारी कैसे करनी चाहिए, तो किसान भाई जिस खेत में आप चुकंदर की खेती कर रहे हैं उसमें लगभग 25 से 30 दिन पहले सड़ी हुई मरे हुए गोबर की खाद का इस्तेमाल करना चाहिए। मरे हुए गोबर की खाद लगभग 10 से 12 टन प्रति एकड़ के हिसाब से प्रयोग कर सकते हैं। उसी के साथ साथ ट्राइकोडर्मा 4 से 5 किलोग्राम प्रति एकड़ के हिसाब से प्रयोग कर सकते हैं और इस खाद को फैलाकर खेत की जुताई कर दें और उसके बाद 8 से 10 दिन के अंतराल पर आप बार बार जुताई कर सकते हैं। बुआई करने से लगभग 6 से 7 दिन पहले आपको खेत में पलेवा कर देना चाहिए। पलेवा करने के बाद जैसे ही जुताई के लिए उचित नमी हो जाए उस समय आप जुताई कर सकते हैं और जुताई करने के बाद उसमें कुछ रासायनिक खादों का प्रयोग कर सकते हैं। रासायनिक खादों का प्रयोग कर रहे हैं उस समय आपको विशेष ध्यान रखना है, ऐसे रासायनिक खादों का प्रयोग करना चाहिए जिससे कि हमारी फसल में अधिक से अधिक उत्पादन देखने को मिले। जैसे कि सबसे पहले आपको डीएपी लेनी है। डीएपी 40 से 50 किलोग्राम प्रति एकड़ के हिसाब से लेनी है। यदि आपके यहाँ डीएपी उपलब्ध नहीं है, यदि डीएपी नहीं मिल पा रही है, तब आप एनपीके का इस्तेमाल कर सकते हैं। एनपीके 40 से 50 किलोग्राम प्रति एकड़ के हिसाब से ले सकते हैं। उसी के साथ साथ आपको एसएसपी लेना है, सिंगल सुपर फॉस्फेट, जो कि 100 से 150 किलोग्राम प्रति एकड़ के हिसाब से लेना है। उसी के साथ साथ आपको पोटास 40 से 50 किलोग्राम लेना है। उसी के साथ साथ आपको जिंक सल्फेट 5 किलोग्राम प्रति एकड़ के हिसाब से और इसी के साथ साथ आपको किसी एक कीटनाशक का भी प्रयोग करना है। कीटनाशक जैसे कि कार्बोफुरान, उसका आपको 5 से 8 किलोग्राम प्रति एकड़ के हिसाब से प्रयोग करना है और इन सभी खादों को मिलाकर आपको खेत में बिखेर देना है और अंतिम जुताई आपको कल्टीवेटर या रोटावेटर से करनी चाहिए और आपको गहरी और अच्छी तरीके से जुताई करनी चाहिए। इस तरीके से आपका खेत बुआई के लिए तैयार हो जाता है। बात करें बीज की मात्रा की, तो इसकी जो बीज की मात्रा है वो वैरायटी पर, लगाने के समय पर और बुआई के तरीके पर काफी निर्भर करती है। एक औसतन 3 से 4 किलोग्राम प्रति एकड़ के हिसाब से बीज की आवश्यकता पड़ती है। बात करें इसकी उन्नत किस्मों की, तो चुकंदर की अलग-अलग स्थानों पर अलग-अलग किस्में आती हैं और किसान भाई अलग-अलग स्थानों पर अलग-अलग वैरायटियां लगाते हैं। कुछ वैरायटियां हम आपको बता दे रहे हैं, जैसे कि अर्ली वंडर के नाम से आती है, सिंजेटा की रड्डी के नाम से आती है, सकाटा की कैस्ट्रेल के नाम से आती है, साइन की रेड बाल के नाम से आती है, कलश की एक्शन के नाम से आती है, मैको की माहीलाल 11 के नाम से आती है। इनके अलावा और भी कई सारी वैरायटियां आती हैं। आप कौन सी वैरायटी लगाते हैं, आप एक चुकंदर की खेती कर रहे हैं, आप कौन सी वैरायटी लगाते हैं, आप कमेंट करके हमको बता सकते हैं।
इसके बाद बात करें बीज उपचार की। किसान भाई, यदि आप चुकंदर की खेती कर रहे हैं, यदि आप इसके बीज को मार्केट से लेकर आ रहे हैं तो आपको बीज को उपचारित करने की आवश्यकता नहीं पड़ती है, क्योंकि ये ऑलरेडी उपचारित आते हैं। यदि आप घर के बीज की बुआई कर रहे हैं तब आप बीज को उपचारित कर सकते हैं। यदि आप घर के बीज की बुआई कर रहे हैं तो दो से तीन ग्राम बाविस्टिन की मात्रा से प्रति किलोग्राम बीज को उपचारित कर सकते हैं। बात करें बुआई के तरीके की, तो इसकी बुआई आप दो तरीकों से कर सकते हैं। एक तो जैसे ही आपने खेत की तैयारी कर दी और खेत की तैयारी करने के बाद आप खेत में बीज को छिटकवा विधि से बिखेर सकते हैं और बिखेरने के बाद आपको बेड बनवा देने हैं। दूसरा ये तरीका है कि आपने खेत तैयार करवा लिया और खेत तैयार करने के बाद आपको खेत में बेड बनवा देने चाहिए और बेड बनवाने के बाद आपको हाथों के द्वारा एक एक दो दो बीज की बुआई करनी चाहिए। इस तरीके से भी बुआई हो जाती है। यदि आप हाथों से इसकी बुआई करते हैं तो बीज की मात्रा भी कम लगती है। बात करें खाद और उर्वरक की, तो किसान भाई जब भी बुआई करते हैं उस समय जो भी खाद लगते हैं वो हमने आपको बता दिए हैं। उसके बाद जो भी खाद लगते हैं वो हम आपको बता दे रहे हैं। जैसे ही आपकी फसल 20 से 25 दिन की हो जाती है उस समय आपको यूरिया 40 से 50 किलोग्राम प्रति एकड़ के हिसाब से प्रयोग करना चाहिए। वो भी आपको सिंचाई के साथ प्रयोग करना है। यूरिया के साथ साथ आपको ह्यूमिक एसिड 2 किलोग्राम प्रति एकड़ के हिसाब से प्रयोग करना है। यदि आप स्प्रे कर रहे हैं तो स्प्रे में आपको एनपीके का इस्तेमाल करना चाहिए। एनपीके उन्नीस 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 या बीस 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 आती है, उसका आप 500 ग्राम से लेकर 1 किलोग्राम प्रति एकड़ के हिसाब से प्रयोग कर सकते हैं। जब आपकी फसल 40 से 45 दिन की हो जाती है उस समय यदि आप सिंचाई कर रहे हैं तो उस समय सिंचाई के साथ आपको यूरिया जो कि 40 से 50 किलोग्राम प्रति एकड़ के हिसाब से लेनी है। उसी के साथ साथ आपको कैल्शियम नाइट्रेट भी लेना है। कैल्शियम नाइट्रेट 25 किलोग्राम प्रति एकड़ के हिसाब से लेना है सिंचाई के साथ। यदि आप स्प्रे कर रहे हैं तो स्प्रे में आप एनपीके जो कि जीरो बावन चौंतीस आती है उसका प्रयोग करना है एक किलोग्राम प्रति एकड़ के हिसाब से। उसी के साथ साथ बोरॉन जो कि 300 ग्राम प्रति एकड़ के हिसाब से प्रयोग करना है। जब आपकी फसल लगभग 50 से 55 दिन की हो जाती है उस समय आप सिंचाई के साथ या उचित नमी हो उस समय आपको यूरिया 50 किलोग्राम प्रति एकड़ के हिसाब से और उसी के साथ साथ कैल्शियम नाइट्रेट 25 किलोग्राम प्रति एकड़ के हिसाब से प्रयोग कर सकते हैं। और जब भी आप स्प्रे कर रहे हैं तो स्प्रे में एनपीके में जो कि जीरो जीरो पचास एनपीके आती है उसका आप एक किलोग्राम प्रति एकड़ के हिसाब से स्प्रे में प्रयोग कर सकते हैं। उसी के साथ साथ आपको बोरॉन भी लेना है। बोरॉन 300 से 400 ग्राम प्रति एकड़ के हिसाब से प्रयोग करना है स्प्रे में। इस तरीके से आप खादों का प्रयोग कर सकते हैं।
बात करें सिंचाई प्रबंधन की, चुकंदर की खेती हमारे भारत देश में तीनों सीजनों में की जाती है। यदि हम इसकी खेती गर्मियों में करते हैं तो अधिक सिंचाइयों की आवश्यकता पड़ती है। यदि हम इसकी सर्दियों में रबी सीजन में इसकी खेती करते हैं तो कम सिंचाइयों की आवश्यकता पड़ती है। यदि आप इसकी जायद सीजन में बुआई कर रहे हैं तो चार से पाँच दिन के अंतराल पर आपको बार बार सिंचाई करने की आवश्यकता पड़ती है। यदि आप इसकी रबी सीजन में बुआई कर रहे हैं तो छह से सात दिन के अंतराल पर आपको बार बार सिंचाई करने की आवश्यकता पड़ती है। बात करें खरपतवार और उनके नियंत्रण की, तो चुकंदर की फसल में कई खरपतवार देखने को मिलते हैं। अलग अलग सीजनों में अलग अलग खरपतवार देखने को मिलते हैं, तो आपको आवश्यकता अनुसार एक या दो निराई गुड़ाई कर देनी चाहिए। बात करें रोग और उनके नियंत्रण की, तो चुकंदर की फसल में अधिक रोग नहीं देखने को मिलते हैं। एक दो रोग हैं जैसे कि पत्ती धब्बा है या तना सड़न है, ये कई रोग देखने को मिलते हैं। तो इनकी रोकथाम करने के लिए आप स्प्रे में कार्बेंडाजिम बारह परसेंट प्लस मैंकोजेब तिरसठ परसेंट डब्ल्यू पी फॉर्मुलेशन में कॉम्बिनेशन आता है, उसका आप 400 से 500 ग्राम प्रति एकड़ के हिसाब से प्रयोग कर सकते हैं। या फिर आप कैप्टान 70 परसेंट प्लस हेक्साकोनाजोल पाँच परसेंट डब्ल्यू पी फॉर्मुलेशन में आता है, उसका आप 400 से 500 ग्राम प्रति एकड़ के हिसाब से प्रयोग कर सकते हैं। या फिर एक और टेक्निकल आता है जो कि एजॉक्सीस्ट्रोबिन तेईस परसेंट एस सी फॉर्मुलेशन में आता है, उसका आप 150 से 200 एम एल प्रति एकड़ के हिसाब से प्रयोग कर सकते हैं। बात करें कीट और उनके नियंत्रण की, तो चुकंदर की फसल में कई कीट देखने को मिल, माहू है, पत्तियों पर सुंडी है और जैसिड है, एफिड है, व्हाइट फ्लाई भी है, ये कई कीट देखने को मिलते हैं। तो इनकी रोकथाम करने के लिए आप स्प्रे में इमिडाक्लोप्रिड सत्रह दशमलव आठ परसेंट एस एल फॉर्मुलेशन में आता है, उसका आप 100 से 150 एम एल प्रति एकड़ के हिसाब से प्रयोग कर सकते हैं। या फिर आप बाइफेंथ्रिन 10 परसेंट ईसी फॉर्मुलेशन में आता है, उसका आप 200 एम एल से लेकर 250 एम एल प्रति एकड़ के हिसाब से प्रयोग कर सकते हैं। यदि आपकी फसल में सुंडियों का अटैक है या पत्तियों पर सुंडियां लग रही हैं, तब आप इमामेक्टिन बेंजोएट पाँच परसेंट एस जी फॉर्मुलेशन में आता है, उसका आप 100 से 150 ग्राम प्रति एकड़ के हिसाब से प्रयोग कर सकते हैं। तो इस तरीके से आप चुकंदर की फसल में कीटों का भी नियंत्रण कर सकते हैं। बात करें फसल खुदाई की, तो चुकंदर की जो फसल है वो लगभग 55 से 60 दिन में तैयार हो जाती है और 55 से 60 दिन के बाद आप इसकी खुदाई कर सकते हैं। बात करें इसके उत्पादन की कि चुकंदर का कितना उत्पादन हो जाता है, तो चुकंदर का जो उत्पादन है वो आपकी देखरेख पर, आपकी लागत पर, लगाने के समय पर, मिट्टी के प्रकार पर, कई कारकों पर निर्भर करता है, वैरायटी पर भी काफी निर्भर करता है। एक औसतन 150 से 250 कुंतल प्रति एकड़ के हिसाब से इसका उत्पादन देखने को मिल जाता है। तो इस तरीके से आप चुकंदर की खेती कर सकते हैं। और यदि आप चुकंदर की खेती कर रहे हैं, यदि इसके भाव अच्छे मिल जाते हैं और आपकी पैदावार सही हो जाती है तो आपको काफ़ी मुनाफा देखने को मिलता है। चुकंदर की खेती एक ऐसी खेती है कि ये कम दिनों में किसान भाइयों को अधिक से अधिक मुनाफा दे जाती है। तो आप चुकंदर की खेती कर सकते हैं, काफ़ी अच्छी फसल है, कम लागत में ये अधिक से अधिक उत्पादन दे देती है। तो ये रही चुकंदर की खेती की ए टू जेड संपूर्ण जानकारी। यदि आपको वीडियो पसंद आई हो तो एक लाइक जरूर कर दें और चैनल को सब्सक्राइब कर लें। मिलते हैं अगली नेक्स्ट वीडियो में एक नई जानकारी के साथ। जय जवान जय किसान।